Everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास टेंथ हिंदी की बुक संचयन का चैप्टर Harihar kaka का पार्ट टू। इससे पहले पार्ट वन में हम काफ़ी सारा चैप्टर कवर कर चुके हैं। अब देखते हैं यहाँ से आगे से। हरिहर देर तक महंत जी की बातें सुन रहे सुनते रहे। महंत जी की बातें उनके मन में बैठती जा रही थी। ठीक ही तो कह रहे हैं महंत जी, कौन किसका है? पंद्रह बीघे खेत की फसल भाइयों के परिवार को देते हैं तब तो कोई पूछता नहीं, अगर कुछ ना दें तब क्या हालत होगी? उनके जीवन में तो यह स्थिति है, मरने के बाद कौन उन्हें याद करेगा? सीधे सीधे उनके खेत हड़पे जाएँगे। ठाकुर जी के नाम लिखवा देंगे तो पुश्तों तक लोग उन्हें याद करेंगे। अब तक के जीवन में तो ईश्वर के लिए उन्होंने कुछ किया नहीं। अंतिम समय में यह बड़ा पुण्य काम कर लें। लेकिन यह सोचते हुए भी Harihar kaka का मुंह नहीं खुल रहा था। भाई का परिवार तो अपना ही होता है, उनको ना देकर ठाकुर बारी में दे देना उनके साथ धोखा और विश्वासघात करना होगा। तो Harihar kaka को लग रहा था कि अपने भाइयों को अगर खेत दे देंगे तो मतलब अच्छा होगा, मगर फिर वो ये भी सोच रहे थे कि पंद्रह बीघे की फसल उनके भाई और सब लोग खाते हैं, फिर भी उनको नहीं पूछता कोई, ये भी गलत बात है। अब ठाकुर बारी यानी कि भगवान के नाम कर देंगे तो पुण्य का काम होगा। तो इन सब चीज़ों में ना काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे थे Harihar kaka। अपनी बात अपनी बात समाप्त कर महंत जी प्रतिक्रिया जानने के लिए हरिहर की ओर देखने लगे। उन्होंने मुंह से तो कुछ नहीं कहा, लेकिन उनके चेहरे के परिवर्तित भाव महंत जी की अनुभवी आंखों से छिप न सके। अपनी सफलता पर महंत जी को बहुत खुशी हुई। उन्होंने सही जगह वार किया है। इसके बाद उसी वक्त ठाकुर बारी के दो सेवकों को बुलाकर आदेश दिया कि एक साफ सुथरे कमरे में पलंग पर बिस्तरा लगाकर उनके आराम का इंतज़ाम करें। तो Harihar kaka के आराम के इंतज़ाम के लिए जो है महंत ने कमरा साफ करवा दिया। फिर तो महंत जी के कहने में जितना समय लगा था उससे कम समय में ही सेवकों ने Harihar kaka के मना करने के बावजूद उन्हें एक सुंदर कमरे में पलंग पर जा लिटाया और महंत जी उन्होंने पुजारी जी को यह समझा दिया कि हरिहर के लिए विशेष रूप से भोजन की व्यवस्था करें। Harihar kaka को महंत जी एक विशेष उद्देश्य से ले गए थे, इसलिए ठाकुर बारी में चहल पहल शुरू हो गई। तो महंत जी तो भाई इसी उद्देश्य से ले गए थे कि भाई पंद्रह बीघे ज़मीन नाम हो जाएगी ठाकुर बारी के। तो सब बेसिकली अपने लोभ में अपना फ़ायदा निकालने के लिए लगे पड़े थे, Harihar kaka की ज़मीन हड़पना चाहते थे सब। इधर शाम को Harihar kaka के भाई जब खलिहान से लौटे तब उन्हें इस दुर्घटना का पता लगा। पहले तो अपनी पत्नियों पर वे खूब बरसे, फिर एक जगह बैठकर चिंतामगन हो गए। हालांकि गांव के किसी व्यक्ति ने उनसे कुछ नहीं कहा था। महंत जी ने Harihar kaka को क्या-क्या समझाया है इसकी भी जानकारी उन्हें नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद उनका मन शंकालु और बेचैन हो गया। भाइयों को जब पता लगा कि हरिहर जो हैं वो चले गए हैं तो भाइयों को लगा कि भाई ये तो बड़ा गलत हो गया। दरअसल बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जिनकी जानकारी बिना बताए ही लोगों को मिल जाती है। भाई क्या पता लगाना, हर कोई ज़मीन के पीछे पड़ा था, भाई भी और महंत भी, तो सब समझ ही रहे थे सारी बातें। शाम गहराते गहराते Harihar kaka के तीनों भाई ठाकुरबारी पहुंचे। उन्होंने Harihar kaka को वापस घर चलने के लिए कहा। इससे पहले कि Harihar kaka कुछ कहते, महंत जी बीच में आ गए। आज हरिहर को यहीं रहने दो, बीमारी से उठा है, इसका मन अशांत है, ईश्वर के दरबार में रहेगा तो शांति मिलेगी। लेकिन उनके भाई उन्हें घर ले चलने के लिए जिद करने लगे। इस पर ठाकुरबारी के साधु संत उन्हें समझाने लगे। वहाँ उपस्थित गांव के लोगों ने भी कहा कि एक रात ठाकुरबारी में रह जाएंगे तो क्या हो जाएगा। अंततः भाइयों को निराश हो वहाँ से लौटना पड़ा। तो भाई तो वापस लेकर जाने के लिए आए थे घर को हरिहर को, मगर जो महंत हैं और गांव के बाकी लोग सबने कहा कि एक दिन रह भी जाएगा, एक रात सो जाएगा ठाकुरबारी में तो क्या हो जाएगा। रात में Harihar kaka को भोग लगाने के लिए जो मिष्ठान और भोग लगाने के लिए, देखिए व्यंग्य का इस्तेमाल किया गया है, भोग लगाने के लिए, यानी कि भगवान, भोग तो भगवान को लगाया जाता है। अब हरिहर तो फिलहाल सबके लिए भगवान ही बने हुए थे ना, क्योंकि पंद्रह बीघे ज़मीन जो देने वाले थे या दे सकते थे, तो भोग लगाने के लिए उनको मिष्ठान और व्यंजन मिले। वैसे उन्होंने कभी नहीं, मतलब जिस तरीके के व्यंजन खिलाए गए ना आज हरिहर को, ऐसे व्यंजन, वैसे जो है स्वादिष्ट खाना उन्होंने कभी नहीं खाया था। घी टपकते मालपुए, रसबुनिया, लड्डू, छेने की तरकारी, दही खीर। पुजारी जी ने स्वयं अपने हाथों से खाना परोसा था। पास में बैठे महंत जी धर्म चर्चा से मन में शांति पहुंचा रहे थे। एक ही रात में ठाकुरबारी में जो सुख शांति और संतोष पाया वह अपने अब तक के जीवन में उन्होंने नहीं पाया था। तो मतलब बहुत ही शांति मिली, हरिहर को बहुत ही अच्छा लग रहा था। इधर तीनों भाई रातों रात भर, मतलब तीनों भाई सो ही नहीं सके रात भर। भावी आशंका उनके मन में मथती रही। पंद्रह बीघे खेत, इस गांव की उपजाऊ जमीन, दो लाख से अधिक की संपत्ति अगर हाथ से निकल गई तो फिर वह कहीं के ना रहेंगे। अब भाइयों को क्या लग रहा था, पंद्रह बीघे ज़मीन भाई महंत जी के नाम ना हो जाए, कहीं हमारे हाथ से ना निकल जाए, यही सब जो है हरिहर के भाई सोच रहे थे। सुबह तड़के ही तीनों भाई पुनः ठाकुरबारी पहुंचे। Harihar kaka के पांव पकड़ रोने लगे। अपनी पत्नियों की गलती के लिए माफ़ी मांगी तथा उन्हें दंड देने की बात कही। तो भाई वही माफ़ी वाफ़ी मांगने लगे और कहने लगे अपनी पत्नियों को दंड देंगे। साथ ही खून के रिश्ते की माया फैलाई। Harihar kaka का दिल पसीज गया। वह पुनः वापस घर लौट गया। Harihar kaka फिर से वापस चले गए अपने घर। लेकिन यह क्या, इस बार अपने घर पर जो बदलाव उन्होंने लक्ष्य किया उससे उन्हें सुखद आश्चर्य में डाल दिया। घर के छोटे बड़े सब उन्हें सिर आंखों पर बैठाने को तैयार। भाइयों की पत्नियों ने उनके पैर पर माथा रख गलती के लिए क्षमा याचना की, तो भाई की पत्नियों ने काफ़ी माफ़ी मांगी। फिर उनकी आवभगत और जो खातिर हुई वैसी खातिर किसी के यहाँ मेहमान आने पर भी नहीं होती होगी। उनकी रुचि और इच्छा के मुताबिक दोनों जून खाना नाश्ता तैयार।
पांच महिलाएं उनकी सेवा में मुस्तैद, मतलब उनकी सेवा में लगी हुई थी पांच महिलाएं, तीन भाइयों की पत्नियां और दो उनकी बहुएं। Harihar kaka आराम से दलान में पड़े रहते, जिस किसी चीज़ की इच्छा होती आवाज़ लगाते ही हाजिर। वे समझ गए थे कि यह सब महंत जी के चलते ही हो रहा है, इसलिए महंत जी के प्रति उनके मन में आदर और श्रद्धा के भाव निरंतर बढ़ते ही जा रहे थे। तो अब इतना आदर सत्कार हो रहा था Harihar का उनके खुद के घर में। देखिए, बात तो ये थी कि सब उनकी ज़मीन के लालच में थे। Harihar सोचने लगे कि महंत जी की कृपा हो रही है, इसलिए सब लोग मेरा आदर सत्कार कर रहे हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि बिना कुछ ही बताए गांव के लोग असली तथ्य से स्वयं वाकिफ हो जाते हैं। Harihar kaka की इस घटना के साथ ऐसा ही हुआ। दरअसल लोगों की जुबान से घटनाओं की जुबान ज़्यादा पैनी और असरदार होती है। घटनाएं स्वयं ही बहुत कुछ कर देती हैं, लोगों के कहने की ज़रूरत नहीं रहती। ना तो गांव के लोगों से महंत जी ने ही कुछ कहा था और ना ही Harihar kaka के भाऊ भाइयों ने ही। इसके बावजूद गांव के लोग सच्चाई से अवगत हो गए थे। फिर तो गांव की बैठकों में बातों का जो सिलसिला चला चल निकला, उसका कहीं कोई अंत नहीं। हर जगह उन्हीं की उन्हीं का प्रसंग शुरू। कुछ लोग कहते हैं कि Harihar को अपनी ज़मीन ठाकुर जी के नाम लिख देनी चाहिए, इससे उत्तम और कुछ नहीं। अब बस गांव के लोगों में तो यही बातें चलने लगी कि Harihar की ज़मीन कहाँ जानी चाहिए, उसके भाइयों के नाम होनी चाहिए या फिर महंत के, या फिर मतलब ठाकुरबारी के नाम होनी चाहिए। इससे कीर्ति भी अचल रहेगी। अगर ठाकुर जी के नाम लिख देंगे ज़मीन तो कीर्ति मतलब यश और फेम बढ़ेगा। इसके विपरीत कुछ लोगों की मान्यता यह थी कि भाई का परिवार तो अपना ही होता है, अपनी जायदाद उन्हें ना देना उनके साथ अन्याय करना होगा, खून के रिश्ते के बीच दीवार बनानी होगी। तो भाई भाइयों के नाम ही करनी चाहिए, जब अपने बाल बच्चे नहीं हैं तो भाइयों के नाम ज़मीन होगी तो खून का रिश्ता तो खून का होता है। जितने मुंह उतनी बातें। ऐसा ज़बरदस्त मसाला पहले कभी नहीं मिला था, इसलिए लोग मौन होना नहीं चाहते थे। अपने अपने तरीके से समाधान ढूंढ रहे थे और प्रतीक्षा कर रहे थे कि कुछ घटित हो। हालांकि इसी क्रम में बातें गर्माहट भरी भी होने लगी थी। लोग प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से दो वर्गों में बंटने लगे थे। कई बैठकों में दोनों वर्गों के बीच आपस में तू तू मैं मैं भी होने लगी थी। एक वर्ग के लोग चाहते थे कि Harihar अपने हिस्से की ज़मीन ठाकुर जी के नाम लिख दें, तब यह ठाकुरबारी ना सिर्फ इलाके की ही सबसे बड़ी ठाकुरबारी होगी, बल्कि पूरे राज्य में इसका मुकाबला कोई दूसरी ठाकुरबारी नहीं कर सकेगी। तो कुछ लोग कहते थे कि भाई पंद्रह बीघे ज़मीन और मिल जाएंगी तो कितनी बड़ी हो जाएगी ठाकुरबारी, तो बड़ा अच्छा हो जाएगा। कुछ लोग ये कहते थे कि नहीं नहीं, भाई के भाइयों के परिवार के नाम होनी चाहिए ज़मीन। इस वर्ग के लोग धार्मिक संस्कारों के लोग थे। जो कहते थे ठाकुरबारी के नाम होनी चाहिए वो काफ़ी धार्मिक लोग थे। साथ ही किसी ना किसी रूप में ठाकुरबाड़ी से जुड़े भी थे वो लोग। असल में सुबह शाम जब ठाकुर बारी को भोग लगाया जाता है तब साधु संतों के साथ गांव के कुछ पेटू और चटोर किस्म के लोग प्रसाद पाने के लिए वहां जुट जाते हैं। ये लोग इसी वर्ग के हिमायती हैं। तो मतलब वही ज़्यादा ज़मीन होगी, ज़्यादा पैसा आएगा ठाकुर बारी में, ज़्यादा खाने पीने को मिलेगा और है ना, यही सब चीज़ें थी। तो इसलिए वो लोग चाहते थे कि पंद्रह बीघे ज़मीन ठाकुर बारी के नाम हो जाए। दूसरे वर्ग में गांव के प्रगतिशील विचारों वाले लोग तथा वैसे किसान हैं जिसके यहाँ हरिहर जैसे औरत मर्द पल रहे होते हैं। गांव का वातावरण तनावपूर्ण हो गया था और लोग कुछ घटित होने की प्रतीक्षा करने लगे थे। तो कुछ लोग ऐसे थे कि भाई जिनके खुद के परिवार में ऐसे लोग थे कि जिनके बाल बच्चे नहीं थे और वो उनकी ज़मीनें चाहते थे, तो वो लोग कह रहे थे कि भाई हरिहर को अपने परिवार को ही ज़मीनें देनी चाहिए। सब मतलब अपने अपने बारे में बेसिकली सोच रहे थे, चाहे वो कोई भी हो। इधर भावी आशंकाओं को मद्देनजर रखते हुए Harihar kaka के भाई उनसे यह निवेदन करने लगे कि अपनी ज़मीन वे उन्हें लिखवा दें, उनके सिवाय उनका और अपना है ही कौन। इस विषय पर Harihar kaka ने एकांत में मुझसे काफ़ी देर बात किया। भाई कहने ही लगे कि मतलब अपनी जो ज़मीन है वो हमारे नाम लिखवा दो। अंततः अब ये सारी की सारी जो बातें हैं राइटर से करी Harihar kaka ने कि मतलब ये सब चल रहा है, मैं क्या करूँ। अंततः हम इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि जीते जी अपनी जायदाद का स्वामी किसी और को बनाना ठीक नहीं होगा, चाहे वह अपना भाई या मंदिर का महंत ही क्यों ना हो। तो फिर ये मतलब कंक्लूजन पे पहुँचे Harihar kaka और राइटर कि भाई जीते जी तो अपने नाम ही रहने दो, ज़मीन किसी और के नाम कर दोगे तो भाई कहीं के भी नहीं रहोगे। हमें अपने गांव और इलाके के कुछ लोग याद आए जिन्होंने अपनी ज़मीन में ही अपनी अपनी ज़िंदगी में ही अपनी जायदाद और अपने उत्तराधिकारियों या किसी अन्य को लिखवा दी थी, लेकिन इसके बाद उनका जीवन कुत्ते का जीवन हो गया, कोई उन्हें पूछने वाला नहीं रहा। Harihar kaka बिल्कुल अनपढ़ व्यक्ति हैं, फिर भी इस बदलाव को उन्होंने समझ लिया और यह निश्चय किया कि जीते जी किसी को ज़मीन नहीं लिखेंगे। अपने भाइयों को समझा दिया, मर जाऊंगा तो अपने आप मेरी ज़मीन तुम्हें मिल जाएगी, ज़मीन लेकर तो जीऊँगा, लेकर जाऊंगा नहीं, इसलिए लिखवाने की क्या ज़रूरत है। तो Harihar kaka ने कहा अपने भाइयों से कि भाई ज़मीन लिखवाने की क्या ज़रूरत है, जब मैं मर जाऊंगा तो तुम ही लोगों के पास आनी है, अपने साथ थोड़ा ना कोई मैं ज़मीन लेकर के जाऊंगा। उधर महंत जी भी Harihar kaka की टेह में रहने लगे। जहाँ कहीं एकांत पाते कह उठते, विलंब ना करो हरिहर, शुभ काम में देर नहीं करते, चलकर ठाकुर जी के नाम ज़मीन बय कर दो, मतलब ज़मीन नाम लिखवा दो ठाकुर जी के। पूरी फिर पूरी ज़िंदगी ठाकुर बारी में राज करो, मरोगे तो तुम्हारी आत्मा को ले जाने के लिए स्वर्ग से विमान आएगा, देवलोक को प्राप्त करोगे तो वही मतलब मर, जब मरोगे तो तुम्हें स्वर्ग मिलेगा, अगर जो है ठाकुर बारी के नाम ज़मीन करोगे। ये सब बातें फालतू की। लेकिन Harihar kaka ने हाँ कहते और ना ही वो ना कहते। Harihar kaka ना ही किसी को हाँ बोलते ना ही किसी को ना बोलते। ना कहकर वे महंत जी को दुखी करना नहीं चाहते थे, क्योंकि भाई के परिवार से जो सुख सुविधाएं उन्हें मिल रही थी वे महंत जी की कृपा से ही। और हाँ तो उन्होंने कहना है नहीं, क्योंकि अपनी ज़िंदगी में अपनी ज़मीन उन्हें किसी को नहीं लिखनी। इस मुद्दे पर वे जागरूक हो गए थे। तो अपने जीते जी मतलब ये था कि अपने जीते जी तो वो किसी को भी जो है ज़मीन लिखेंगे नहीं, और महंत जी को भी वो ना नहीं बोलना चाहते थे, क्योंकि घर में जो उनकी आओ भगत हो रही थी वो महंत जी की वजह से हो रही थी। देखिए बात ये थी, दो लोग चाह रहे थे, एक तो उनके खुद के भाई चाह रहे थे, है ना, Harihar kaka के कि उनको ज़मीन दे दे, एक महंत जी चाह रहे थे। पहले तो भाई को लग रहा था, भाइयों को कि हमें ही मिलनी है, बट अब दूसरे दावेदार जब आ गए महंत कि वो भी चाह रहे हैं ज़मीन, तो भाई अब तो Harihar kaka कहीं महंत को ना दे दे ज़मीन, इसलिए उनकी खुद के घर में ज़्यादा आओ भगत होने लगी। आगे देखते हैं फिर, पर बीतते समय के अनुसार महंत जी की चिंताएँ बढ़ती जा रही थी। जाल में फंसी चिड़िया पकड़ से बाहर हो गई थी। महंत जी इस बात को सह नहीं पा रहे थे। महंत जी को लग रहा था कि Harihar धर्म संकट में पड़ गया है। एक ओर वह चाहता है कि ठाकुर जी को लिख दूं, किंतु दूसरी ओर भाई के परिवार की मोह माया में जो है वो बंधा हुआ है। इस स्थिति में Harihar का अपहरण कर जबरदस्ती उसे लिखवाने के अतिरिक्त दूसरा कोई विकल्प नहीं। बाद में Harihar स्वयं राजी हो जाएगा। तो मतलब अब सोचा कि अपहरण कर लो, किडनैप करो और ज़बरदस्ती उससे नाम लिखवाओ ज़मीन। महंत जी लड़ाकू और दबंग प्रकृति के आदमी हैं। अपनी योजना को कार्य रूप में परिणत करने के लिए वह जी जान से जुट गए। हालाँकि यह सब गोपनीयता का निर्वाह करते हुए ही वह कर रहे थे। Harihar kaka के भाइयों को इसकी भनक तक नहीं थी। तो अब सोचा कि भाई किडनैप करो और ज़बरदस्ती लिखाओ, मगर ये सब जो काम चल रहा था वो काफ़ी चुप्पी से चल रहा था। Harihar kaka के भाई को इस सब की कोई नॉलेज नहीं थी। बात अभी हाल की ही है। आधी रात के आसपास ठाकुरबारी के साधु संत और उनके पक्षधर भाड़ा, गणासा और बंदूक से लैस एकाएक Harihar kaka के दालान पर आ धमके। तो मतलब गुंडे उंडे आ गए Harihar kaka के पास। Harihar kaka के भाई इस अप्रत्याशित हमले के लिए तैयार नहीं थे। अब Harihar kaka के जो भाई थे उनको तो समझ नहीं आया कि ये सब अप्रत्याशित हमला, यानी कि जो पहले से कुछ डिसाइडेड ही नहीं था, कहाँ से ये सब हो रहा है। इससे पहले कि वे जवाबी कार्यवाही करें और गुहार लगाकर अपने लोगों को जुटाएं, तब तक आ-, आक्रमणकारी उनको पीठ पर लाद कर चंपत हो गए, यानी कि Harihar kaka को घर से उठा करके ले गए। गांव में किसी ने ऐसी घटना नहीं देखी थी, ना सुनी थी। सारा गांव जग गया। शुभ चिंतक तो उनके यहाँ जुटने लगे, लेकिन अन्य लोग अपने दालान और मकान की छतों पर जमा होकर आहट लेने और बातचीत करने लगे। तो आसपास के लोग, कुछ लोग आ गए और कुछ लोग अपनी छतों पर जो है खड़े होकर बातचीत करने लगे। Harihar kaka के भाई लोगों के साथ उन्हें ढूंढने निकले। उन्हें लगा कि यह महंत का काम है। वे मय दल बल ठाकुरबारी जहाँ पहुंचे, वहाँ खामोशी और शांति नजर आई। रोज की बात ही ठाकुरबारी का मुख्य फाटक बंद था। वातावरण में रात का सन्नाटा और सूनापन व्याप्त मिला। उन्हें लगा यह काम महंत का नहीं, बाहर के डाकुओं का है। तो वे हर जाने की मोटी रकम लेकर ही Harihar kaka को मुक्त करेंगे। तो मतलब वही Harihar kaka को जो है अब किडनैप कर लिया है किसी गुंडे ने, डाकू ने, तो अब पैसे लेंगे और फिर छोड़ेंगे। खोज में निकले लोग किसी दूसरी दिशा की ओर प्रस्थान करते। इसी समय ठाकुरबारी के अंदर से बातचीत करने की सम्मिलित किंतु धीमी आवाज़ सुनाई पड़ी। सबके कान खड़े हो गए। उन्हें यकीन हो गया कि Harihar kaka इसी में हैं। अब क्या सोचना, वे ठाकुरबारी का फाटक पीटने लगे। पहले तो लगा लोगों को कि नहीं ठाकुरबारी में नहीं है, कहीं और है, बट फिर धीरे धीरे ठाकुरबारी के अंदर से आवाज़ें आने लगी। फिर तो लोगों को समझ आ ही गया कि भाई ठाकुरबारी में ही है सब। फिर ठाकुरबारी का दरवाज़ा वो लोग पीटने लगे। इसी समय ठाकुरबारी की छत से रोड़े और पत्थर उनके ऊपर गिरने लगे, वे तितर बितर होने लगे। फिर ठाकुरबारी की छत से पत्थर फेंके जाने लगे, फिर लोग इधर उधर होने लगे, अपने हथियार संभाले। लेकिन हथियार संभालने से पहले ही ठाकुरबारी के कमरे की खिड़कियों से फायरिंग भी शुरू हो गई। एक नौजवान के पैर में गोली लग गई, वह गिर गया। उसके गिरते ही Harihar kaka के भाइयों के पक्षधर भाग चले। सिर्फ वे तीन भाई बचे रह गए। अपने तीनों के बूते इस युद्ध को जीतना उन्हें संभव नहीं जान पड़ा, इसलिए वे भी कस्बे के पुलिस थाने की ओर दौड़ पड़े। तो गोलियां चली तो सब भाग गए। फिर उसके बाद भाई जो थे तीनों वो पुलिस के पास गए। इधर ठाकुरबारी के भीतर महंत और उनके कुछ चंद विश्वासी साधु साधे और लिखे कागजों पर अनपढ़ Harihar kaka के अंगूठे के निशान जबरन ले रहे थे। फिर ज़बरदस्ती उनके अंगूठे के निशान लिए जा रहे थे हरिहर के। Harihar kaka तो महंत के इस व्यवहार से जैसे आसमान से ज़मीन पर आ गए थे। उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था कि महंत जी इस रूप में भी आएंगे। जिस महंत को वह आदरणीय एवं श्रद्धेय समझते थे, वह मन महंत अब उन्हें घृणित, दुराचारी और पापी नजर आने लगा था। तो मतलब ज़बरदस्ती ज़मीन नाम करवा रहा था तो बदतमीज़ ही होगा ना ऑब्वियसली। अब वह उस महंत की सूरत को देखना भी नहीं चाहते थे। अब अपने भाइयों का परिवार महंत की तुलना में उन्हें ज़्यादा पवित्र, नेक और अच्छा लगने लगा Harihar kaka को। Harihar kaka ठाकुरबारी से अपने घर पर पहुंचने के लिए बेचैन थे, लेकिन लोग उन्हें पकड़े हुए थे और महंत जी उन्हें समझा रहे थे, तुम्हारे भले के लिए ही यह सब किया गया हरिहर। अभी तुम्हें लगेगा कि हम लोगों ने तुम्हारे साथ जोर ज़बरदस्ती की, लेकिन बाद में तुम समझ जाओगे कि जिस धर्म संकट में तुम पड़े थे उससे उबरने के लिए यही एकमात्र रास्ता था। तो महंत अपनी बातों का जस्टिफिकेशन भी दे रहा था कि भाई तुम नाम नहीं कर पा रहे थे, कंफ्यूज थे, देखो हम ज़बरदस्ती पकड़ के तुमसे नाम करवा रहे हैं, हम अच्छा काम कर रहे हैं। एक और ठाकुरबारी के भीतर जबरन अंगूठे का निशान लेने और पकड़कर समझाने का कार्य चल रहा था। दूसरी ओर Harihar kaka के तीनों भाई सुबह होने से पहले ही पुलिस की जीप के साथ ठाकुरबारी आ पहुंचे। तो भाई पुलिस स्टेशन गए और ठाकुरबारी आ गए पुलिस को लेके। जीप से तीनों भाई, एक दरोगा और पुलिस के आठ जवान उतरे। पुलिस इंचार्ज ने ठाकुरबारी के फाटक पर आवाज़ लगाई, दस्तक दी, लेकिन अंदर से कोई जवाब नहीं। अब पुलिस के जवाबों ने ठाकुरबारी के चारों तरफ घेरा डालना शुरू किया। ठाकुरबारी अगर छोटी रहती तो पुलिस के जवान आसानी से उसे घेर लेते, लेकिन विशालकाय ठाकुरबारी को पुलिस के सीमित जवान घेर सकने में असमर्थ साबित हो रहे थे। मतलब बहुत बड़ी थी ठाकुरबारी, तो आठ नौ जो है पुलिस वाले उसको नहीं घेर पा रहे थे। फिर भी जितना संभव हो सका उस रूप में उन्होंने घेरा डाल दिया और अपना अपना मोर्चा संभाल सुबह की प्रतीक्षा करने लगे। फिर पुलिस वाले वहीं पर बैठ गए, सुबह होने का इंतजार करने लगे। Harihar kaka के भाइयों ने सोचा था कि जब वे पुलिस के साथ ठाकुरबारी पहुंचेंगे तो ठाकुरबारी के भीतर से हमले होंगे और साधु संत रंगे हाथ पकड़े जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ठाकुरबारी के अंदर से एक रोड़ा भी बाहर नहीं आया। शायद पुलिस को आते हुए उन्होंने देख लिया था। तो ठाकुरबारी के अंदर से उन्होंने पुलिस को आते हुए देख लिया था तो कोई हमला नहीं किया। सुबह होने में अभी कुछ देर थी, इसलिए पुलिस इंचार्ज रह रहकर ठाकुरबारी का फाटक खोलने तथा साधु संतों को आत्मसमर्पण करने के लिए आवाज़ लगा रहे थे। तो पुलिस इंचार्ज बार बार ठाकुरबारी का दरवाज़ा खोलने की कोशिश कर रहे थे और बोल रहे थे कि मतलब बाहर आ जाओ, आत्मसमर्पण कर दो। साथ ही पुलिस वर्ग की ओर से हवाई फायर भी किए जा रहे थे, लेकिन ठाकुरबारी की ओर से कोई जवाब नहीं आ रहा था। सुबह तड़के एक वृद्ध साधु ने ठाकुरबारी का फाटक खोला। उस साधु की उम्र अस्सी वर्ष से अधिक की होगी। वह लाठी के सहारे कांपते हुए खड़ा था। पुलिस इंचार्ज ने उस वृद्ध साधु के पास पहुँच Harihar kaka तथा ठाकुरबारी के महंत पुजारी एवं साधुओं के बारे में पूछा, लेकिन उसने कुछ भी बताने से इनकार कर दिया। तो एक बहुत ही बुढ़ा साधु आया, पुलिस ने पूछा, बट उस साधु ने कुछ नहीं बताया। पुलिस इंचार्ज ने कई बार उससे पूछा, डांट लगाई, धमकियाँ दी, लेकिन एक लेकिन हर बार एक ही वाक्य कहता, मुझे कुछ मालूम नहीं। ऐसे वक्त पुलिस के लोग मारपीट का सहारा लेकर भी बात उगलवाते हैं, लेकिन उस साधु की वय मतलब उम्र देखकर पुलिस इंचार्ज की महटिया जान पड़ा। मतलब पुलिस इंचार्ज ने जो है वो कुछ नहीं बोला, नज़रअंदाज कर डाला, टाल दिया, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एज हो गई थी उस साधु की। पुलिस इंचार्ज के नेतृत्व में यानी कि लीडरशिप में पुलिस ने जवान ठाकुरबारी की तलाश करने लगे। पुलिस के जवान जो है वो घूमने लगे ठाकुरबारी में, लेकिन ना तो ठाकुरबारी के नीचे के कमरे में ही कोई पाया गया और ना ही छत के कमरे में ही। पुलिस के जवानों ने खूब छानबीन की, उस वृद्ध साधु के अलावा कोई दूसरा ठाकुरबारी में नहीं मिला। तो ठाकुरबारी से सब गायब हो गए, कोई था ही नहीं वहाँ। Harihar kaka के भाई चिंता, परेशानी और दुखद आश्चर्य से घिर गए। ठाकुरबारी के महंत और साधु संत Harihar kaka को आखिर लेकर भाग कहाँ गए? अब क्या होगा? काफ़ी पैसे खर्च कर पुलिस को लाए थे। पुलिस के साथ आने के बाद वह अंदर ही अंदर गर्व महसूस कर रहे थे, लेकिन अब लगा कि भाई को वह आसानी से ले जाएंगे। मतलब उन्हें पहले लग रहा था कि भाई को आसानी से ले जाएंगे तथा साधु संतों को जेल भिजवा देंगे, लेकिन दोनों में से एक भी काम नहीं हुआ, ना भाई को ले जा पाए और ना ही साधु संतों को वो जो है पहुंचा पाए जेल। ठाकुर बारी के जो कमरे खुले थे उनकी तलाशी पहले ही ली गई थी। बाद में जिन कमरों की चिटकनी बंद थी उन्हें भी खोलकर देखा गया। एक कमरे के बाहर बड़ा सा ताला लटक रहा था। पुलिस और Harihar kaka के भाई सब वहीं एकत्र हो गए। उस कमरे की कुंजी की मांग वृद्ध साधु से की गई तो उसने साफ कह दिया, मेरे पास नहीं है। भाई ताले की चाबी मांगी तो साधु ने कह दिया मेरे पास नहीं है। जब उससे पूछा गया इस कमरे में क्या है, तब उसने जवाब दिया कि भाई अनाज है। पुलिस इंचार्ज अभी ये सोच ही रहे थे कि इस कमरे का ताला तोड़कर देखा जाए या छोड़ दिया जाए कि अचानक उस कमरे के दरवाजे के भीतर से किसी ने धक्का देना शुरू किया। पुलिस के जवान सावधान हो गए। फिर मतलब पहले तो लग रहा था कि तोड़े या ना तोड़े, फिर आवाज़ आ गई उस कमरे के अंदर से धक्क करने की। ताला तोड़कर कमरे का दरवाज़ा खोला गया। कमरे के भीतर Harihar kaka जिस स्थिति में मिले उसे देखकर उनके भाइयों का खून खौल उठा। उस वक्त अगर महंत पुजारी या अन्य जवान साधु उन्हें नजर आ जाते तो वे जीते जी ही उन्हें नहीं छोड़ते।
मतलब Harihar kaka की जो हालत थी ना, उनके भाइयों को बड़ा गुस्सा आ गया था देख करके कि क्या हालत है Harihar kaka की। Harihar kaka के हाथ और पाँव तो बांध ही दिए गए थे, उनके मुंह में भी कपड़ा ठूस कर बांध दिया गया था। Harihar kaka जमीन पर लुढ़कते हुए दरवाजे तक आए थे और पैर से दरवाजे पर धक्का लगाया था। काका को बंधन मुक्त किया गया, मुंह से कपड़े निकाले गए। Harihar kaka ने ठाकुरबारी के महंत, पुजारी और साधुओं की काली करतूतों का पर्दाफाश करना शुरू किया कि वह साधु नहीं, डाकू, हत्यारे और कसाई हैं, कि उन्हें इस रूप में कमरे में बंद कर गुप्त दरवाजे से भाग गए, कि उन्हें कई सादे और लिखे हुए कागजों पर जबरन उनके अंगूठे के निशान लिए। मतलब सब बताया कि किस तरीके से उनको पकड़ा, मारा पीटा और उनके ज़बरदस्ती जो है अंगूठे के निशान लिए गए, ये सब कुछ Harihar kaka ने बता दिया। Harihar kaka ने देर तक अपने बयान दर्ज कराए। उनके शब्द शब्द से साधुओं के प्रति नफरत और घृणा व्यक्त हो रही थी। जीवन में कभी किसी के खिलाफ उन्होंने इतना नहीं कहा होगा जितना ठाकुरबारी के महंत, पुजारी और साधुओं के बारे में कहा। अब Harihar kaka पुनः अपने भाइयों के परिवार के साथ रहने लगे। इस बार उन्हें दालान पर नहीं, घर के अंदर रखा गया, किसी बहुमूल्य वस्तु की तरह सहेज कर छिपाकर। उनकी सुरक्षा के लिए रिश्ते नाते में जितने सूरमा थे सबको बुला लिया गया। हथियार जुटा लिए गए थे। चौबीसों घंटे पहरे दिए जाने लगे। अगर किसी आवश्यक कार्यवश काका घर से बाहर, गांव से बाहर निकलते तो चार पांच की संख्या में हथियारों से लैस लोग उनके आगे पीछे चलते। तो अब मतलब काका का काफ़ी ध्यान रखा जाने लगा और हथियार वगैरह से उनके साथ लोग रहते थे। रात में चारों तरफ से घेर कर सोया जाता उनको। भाइयों ने ड्यूटी बांध ली थी, आधे लोग सोते तो आधे लोग जगकर पहरा देते। इधर ठाकुरबारी का दृश्य भी बदल गया था। एक से एक खूंखार लोग ठाकुरबारी में आ गए थे। उन्हें देखकर ही डर लगता था। गांव के बच्चों ने तो ठाकुरबारी की ओर जाना ही बंद कर दिया था। Harihar kaka को लेकर गांव प्रारंभ से ही दो वर्गों में बंट गया था। इस नई घटना को लेकर दोनों तरफ से प्रतिक्रियाएं व्यक्त की जाने लगी। तो पहले महंत को दे दो, भाई को दे दो, तो अब पहले तो बटा हुआ था गांव दो तरफ से, अब फिर से मतलब अलग अलग बातें बोली जाने लगी। और अब Harihar kaka एक सीधे साधे और भोले किसान की अपेक्षा चतुर और ज्ञानी हो चले थे। वह महसूस करने लगे थे कि उनके भाई अचानक उनको जो आदर सम्मान और सुरक्षा प्रदान करने लगे हैं, उसकी वजह उन लोगों के साथ उनका सगे भाई का संबंध नहीं बल्कि उनकी जायदाद है, अन्यथा वे उनको पूछते तक नहीं। फिर जो इतनी सुरक्षा दे रहे हैं भाई उनके, मतलब Harihar kaka को समझ आ गया कि जायदाद की वजह से ये सब कर रहे हैं। इसी गांव में जायदादहीन भाई को कौन पूछता है। Harihar kaka को अब सब नजर आने लगा था। महंत की चिकनी चुपड़ी बातों के भीतर की सच्चाई भी अब वह जान गए थे। ठाकुर जी के नाम पर वह अपना और अपने जैसे साधुओं का पेट पालता है। तो मतलब जो महंत है भगवान के नाम पर इस तरीके के गुंडे पालता है, वो जो महंत है भगवान के नाम पर लोगों से पैसा लेता है, उसे धर्म और परमार्थ से कोई मतलब नहीं है। निजी स्वार्थ के लिए साधु होने और पूजा पाठ करने का ढोंग रचाया है। साधु के बाने में महंत, पुजारी और उसके अन्य सहयोगी लोभी, लालची और कुकर्मी मतलब बुरे लोग हैं। छल, बल, कल मतलब हर काम से, हर युक्ति से जो है वो लोगों से सिर्फ़ पैसा हड़पने के लिए रहते हैं। किसी भी तरह धन अर्जित कर बिना परिश्रम के लिए आराम से रहना वो लोग चाहते हैं। अपने घृणित इरादों को छिपाने के लिए ठाकुर बारी को उन्होंने माध्यम बनाया हुआ है। एक ऐसा माध्यम जिस पर अविश्वास न किया जा सके, मतलब मंदिर में रहकर गलत काम करते हैं। इसलिए Harihar kaka ने मन ही मन यह तय किया कि अब महंत को वे अपने पास फटकने तक नहीं देंगे, साथ ही अपनी ज़िंदगी में अपनी जायदाद भाइयों को भी नहीं लिखेंगे, अन्यथा फिर वह दूध को की मक्खी हो जाएंगे। लोग निकाल, मतलब अगर वो नाम कर देंगे ज़मीन तो मतलब ऐसे हो जाएंगे जैसे कि दूध में मक्खी होती है और उस मक्खी को निकाल के फेंक दिया जाता है। कोई उन्हें पूछेगा तक नहीं, बुढ़ापे का दुख बिताए नहीं बीतेगा। तो मतलब अब Harihar kaka ने सोच लिया कि वो किसी के भी नाम और ज़मीन नहीं करेंगे, अपने पास ही रखेंगे। तो ये आगे का चैप्टर जो बचा है वो नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thank you.